नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Indian Vegan Corner में। आज हम बनाएंगे ये colourful cake जो होली के अवसर पर मैंने बनाया है। इसे आप कभी भी बना सकते हैं। ये बहुत ही सॉफ्ट मॉइस्ट केक बना हुआ है। इसे रंग बिरंगा मैंने बनाया है, बच्चों को बहुत पसंद आता है। तो आप किसी भी अवसर पर बना सकते हैं। फ़िलहाल मैंने ये होली के अवसर पर बनाया है। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। एक कप नमक मैंने कुकर में रख लिया है। इसमें एक छोटा सा स्टैंड या जाली कुछ भी लगा देंगे। साथ ही ढक्कन में सीटी या रबड़ नहीं लगाएंगे। इसे हम 10 मिनट के लिए प्रीहीट करेंगे। केक टिन तैयार करने के लिए थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल केक टिन में चारों तरफ लगा देंगे। और इसका बटर पेपर तैयार करने के लिए चलिए देखते हैं। पहले एक पेपर को लेकर इस तरह से मोड़ लेंगे, ऐसे मोड़कर तैयार करेंगे और टिन के बीचों बीच इसको रखकर यहाँ पर कट कर देंगे। देखिए पेपर तैयार हो गया है, बिल्कुल गोल पेपर उसी के साइज का तैयार हो जाएगा। इसे लगाकर हम इसके ऊपर भी थोड़ा सा तेल लगा देंगे ताकि हमारा केक आसानी से निकल भी आए और पेपर भी छूट जाए उससे। अब डेढ़ कप मैदा लिया है मैंने, एक बड़ा चम्मच बेकिंग पाउडर, एक टेबल स्पून, एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा। इन सभी चीज़ों को मिलाते हुए छान लेंगे। इसे हम एक किनारे रख देंगे। एक कप दही एक बाउल में लेंगे, एक बटा तीन कप पिसी हुई चीनी, एक चौथाई कप रिफाइंड ऑयल या मेल्टेड बटर। इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से हम मिला लेंगे। इस समय अगर आप चाहें तो वैनिला एसेंस डाल सकते हैं। अब जो ड्राई इंग्रेडिएंट्स हैं उनको हम थोड़ा-थोड़ा करके मिलाकर इसे धीरे-धीरे चलाते हुए मिक्स करेंगे। बाकी का भी डाल देंगे सारा और अच्छी तरह से इसे मिला लेंगे। इसे मैंने कट एंड फोल्ड मेथड से नहीं मिलाया है, ऐसे ही राउंड एक ही साइड में घुमाते हुए मिलाया है। थोड़ा गाढ़ा है, इसमें थोड़ा सा पानी मैंने डाला है, करीब एक बटा चार कप पानी है ये।
और इसे मिला लेंगे तब तक जब तक इसमें गुठलियाँ ख़त्म ना हो जाए। एक स्मूथ सा बैटर तैयार करेंगे। देखिए बैटर मेरा बनकर तैयार हो गया है। ऐसे फ्लोइंग कंसिस्टेंसी में रहेगा ये। इसे हम केक टिन में पलट ले रहे हैं। अब मैंने रंग बिरंगे कलर का इस्तेमाल किया है। ऑरेंज, रेड, ग्रीन, ब्लू, चॉकलेटी और येलो कलर। इन सबको एक फोक की सहायता से मैंने आपस में ही ऐसे ही मिक्स कर दिया है। इससे बहुत सुंदर सी डिज़ाइन बन जाती है। आप अपने हिसाब से कोई सी भी डिज़ाइन बना सकते हैं और कोई सा भी कलर ले सकते हैं। ये प्री हीटेड कुकर में हम डाल देंगे केक टिन को और इसे करीब 30 से 35 मिनट तक पकाएँगे। इसे पकने में ज़्यादा समय नहीं लगता है। केक हमारा देखिए पककर तैयार हो गया है। कितना सुंदर सा डिज़ाइन और कलर आया है इसका। इसे हम बाहर निकाल लेते हैं। इसे ठंडा करने के लिए एक गीले कपड़े से ढक देंगे। पूरी तरीके से जब ये ठंडा हो गया है तो अब हम इसे काट कर देख लेते हैं। पहले चाकू से किनारों को छुड़ा देंगे। इसे हम एक प्लेट में डीमोल्ड करेंगे। इस तरह से हल्के हाथ से टैप करते हुए डीमोल्ड करेंगे। देखिए कितना सुंदर परफेक्ट केक बनकर तैयार है। बटर पेपर को हटा देंगे। देखिए कितने आराम से ये हट गया। केक हमारा बनकर तैयार है। आप देख सकते हैं बहुत ही सुंदर स्पॉन्जी केक बना है। चलिए इसे हम काट कर देख लेते हैं। इसके किनारे भी बिल्कुल परफेक्ट बने हुए हैं। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ एक लाइक करना ना भूलें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसे कट करके देखते हैं। ये देखिए कितना सॉफ्ट और स्पॉन्जी केक बनकर तैयार है।
आप इसे कभी भी बना सकते हैं। तो इस होली इसे आप ट्राई करिए और अपने अनुभव मेरे साथ शेयर करिए। रेसिपी पसंद आती है तो लाइक करना ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आप नए हैं तो। मिलते हैं अगली नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। वीडियो वॉच करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और साथ ही आप सभी को होली की ढेर सारी शुभकामनाएँ। स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। हैप्पी होली।